हेलो my dear students, कैसे हो सभी? उम्मीद करता हूँ सभी मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों मैं रामनिवास एक बार फिर आप सभी लोगों का SSC CGL Pinnacle coaching के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में पहला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है आपसे। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है आपसे? कह रहा है कि there is a ratio of ten ratio thirteen between two numbers, if eighty percent of the first number is sixteen then fifty percent of the second number. दो संख्याओं के बीच दस और तेरह का अनुपात है और पहली संख्या का अस्सी प्रतिशत सोलह है तो दूसरी संख्या का पचास प्रतिशत कितना होगा? एक फर्स्ट है, दूसरी संख्या आपकी सेकंड है। इसमें आपको कितना टेन और ये कितना है आपका थर्टीन। अब पहली संख्या का एट्टी परसेंट है, इसका एट्टी परसेंट की मैं बात करूं तो इसका एट्टी परसेंट कितना हो जाएगा? आपने कहा सर इसका एट्टी परसेंट हो जाता है आठ हो जाएगा, और आठ की वैल्यू कितनी है आप खुद बता दो। तो आपने कहा सर सोलह है, तो आठ की वैल्यू सोलह तो एक की वैल्यू दो। तो आपसे बोला क्या गया है, तो इस संख्या की वैल्यू कितनी है? आपने कहा सर छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा, और इसका फिफ्टी परसेंट निकालना है। अब ये कोई क्वेश्चन थोड़ी है, फिफ्टी परसेंट का मतलब आधा, कितना आ गया भी तेरह आ जाएगा। ठीक है, बी ऑप्शन आंसर बन जाएगा। क्लियर है? सिंपल और साधारण क्वेश्चन है, बच्चों वाला क्वेश्चन है। चलिए, कह रहे कि the line chart given below shows the production of the refrigerator by six companies. What is the ratio of the production of refrigerator by company C1 to to the production of the refrigerator by company C6? कह रहे कि इस लाइन चार्ट में छह कंपनियों द्वारा रेफ्रिजरेटर के उत्पादन को दिखाया गया है। कंपनी C1 द्वारा रेफ्रिजरेटर के उत्पादन का कंपनी C6 द्वारा रेफ्रिजरेटर के उत्पादन से अनुपात कितना है। ठीक है, कह रहा है कि कंपनी C1 द्वारा रेफ्रिजरेटर के उत्पादन का, तो C1 कितना है हंड्रेड, और C6 द्वारा रेफ्रिजरेटर के उत्पादन से दो अनुपात एक आ जाएगा। ये हंड्रेड है और इधर फिफ्टी है, तो दो अनुपात एक आ जाएगा। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। ठीक है, इधर हंड्रेड है और ये कितना है आपका फिफ्टी है। क्लियर है, समझ में आ गई बात। चलिए इस क्वेश्चन में देखिए कह रहा है कि table given below shows the cost price and the selling price of four article. चार वस्तुओं का क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दिया गया है और कह रहा है the total cost price of DEF is what percent of the total selling price of EFG। ठीक है, बट DEF की टोटल सेलिंग प्राइस है ना, कॉस्ट प्राइस ऑफ DEF, तो cost price of DEF and selling price of EFG। तो DEF की टोटल क्या है, कॉस्ट प्राइस कितनी है? आपने कहा सर ये टोटल आपकी बन जाती है, टोटल ये कितना हो गया छह सौ सात सौ चौदह, चौदह और पांच कितना हो गया उन्नीस सौ पचास। तो उन्नीस सौ पचास किसका भाई, EFG के टोटल विक्रय मूल्य का। तो ये टोटल कितना हो जाएगा, आपने कहा सर ये बन जाता है दस और ग्यारह सात कितना हो गया अट्ठारह।
और ये इधर कितना हो गया आपका हंड्रेड। इससे कैंसिल आउट कर दो तो ऊपर वैल्यू कितनी होगी अट्ठारह सौ एक सौ पचास, यानी यहाँ से हम अगर देखते हैं टोटल 150 आ रहा है ना, तो लगभग आपकी एट टाइम्स। तो इसका मतलब मुझे ये लग रहा है कि डी ऑप्शन आपका आंसर बन जाता है, यानी लगभग आपका कितना आ रहा है one zero eight point three three percent जो मुझे लग रहा है, ठीक है। बाकी ऑप्शन तो मुझे काफी दूर लग रहे हैं, तो इसका मतलब आंसर कौन सा हो जाएगा भाई आपका डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है वैल्यू ऑफ यानी सेक थीटा, और आपको आगे क्या बोला है भाई मल्टीप्लाई, अब रूट के अंदर minus one minus sine square theta यानी कोस स्क्वायर थीटा बन जाएगा। तो आगे हमने देखा कि ये बन जाता है सेक थीटा और मल्टीप्लाई बाई कोस थीटा, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी वन आ जाएगी। डी ऑप्शन आपका आंसर है, ठीक है। कितना मेरे भाई डी ऑप्शन आपका आंसर है। चलिए इसको देखिए, आपसे क्या बोला है three tan theta, three tan theta, tan theta को मैं क्या लिखूंगा साइन थीटा, और नीचे क्या लिख दूंगा कोस थीटा, इक्वल्स टू कितना हो गया फाइव साइन थीटा। तो यहां से हमने देखा कि साइन थीटा से साइन थीटा कैंसिल आउट हो गया, तो भी कोस थीटा कितना आ जाएगा, आपने कहा सर थ्री पॉइंट फाइव आ जाएगा, तो कोस थीटा थ्री पॉइंट फाइव है, सी ऑप्शन आपका आंसर है। कोस थीटा ही तो हमसे पूछा गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि the average age of Abhay, his wife and their child six year ago was 42 year and that of his wife and their child 8 year ago was 30 year. Find the percentage of Abhay. कह रहा है अभय, उनकी पत्नी और उनके बच्चे की औसत आयु छह वर्ष पूर्व बयालीस साल थी। तो मैं देख लेता हूं अभय, उसकी वाइफ और उसका बच्चा, छोटा बच्चा, तीन जने हैं, बयालीस साल थी, छह साल पहले की बात है, तो तीनों को छह साल के हिसाब से कितना हो जाएगा अट्ठारह, ठीक है भाई, तीनों का छह साल के हिसाब से और एड हो जाएगा। ये प्रेजेंट में आ जाएंगे। हम हमेशा किसी चीज को किस में लेके आने की कोशिश करते हैं, प्रेजेंट में, ठीक है। हम पीछे की पास्ट के टेंशन को भी प्रेजेंट में ले आते हैं, फ्यूचर की टेंशन को भी प्रेजेंट में लेके चलते हैं। हम इंसान ही कुछ ऐसे हैं। तो हमने ये देखा कि टोटल हमारे पास में क्या आ जाएगा, अभय प्लस उसकी वाइफ प्लस चाइल्ड, ये सारा कितना हो जाएगा, आपने कहा सर ये वैल्यू हमारी बन जाती है तीन छः तीन अड़तालीस, अड़तालीस तीन चौबीस यानी बारह, ठीक है, और चौबीस कितना हो गया एक सौ चौवालीस, ठीक है, ओके। आगे चलते हैं। फिर आपसे कह रहा है कि भाई आ, उसकी पत्नी और उसके बच्चे, उनकी कितने साल पहले, आठ साल पहले तीस साल थी, तो thirty multiply by two plus आठ साल पहले तो दो जने हैं, साठ, और ये कितना हो गया भैया आपने कहा सर सोलह, तो ये हो गया सेवेंटी सिक्स। कह रहे कि अभय की एज बताओ कितनी होगी, ठीक है, अभय की एज बताओ कितनी होगी, तो भाई अभय कितना हो जाएगा, आपने कहा सर वन फोर्टी फोर।
माइनस सेवेंटी सिक्स, तो चौबीस और ये कितना हो गया सिक्सटी एट ईयर, अड़सठ साल का ए ऑप्शन मेरा करेक्ट आंसर बन जाता है। ठीक है, अड़सठ साल का भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्या कह रहा है आपसे? आपसे बोल रहा है कि seven three eight two one five is divisible by eleven. Seven three eight two one five और किससे डिविजिबल है? इलेवन से। हमने देखा भाई इनको ऐड कर लें और इनको ऐड कर लें, तो इधर कितना बन गया आपका टेन और टेन माइनस एट और माइनस का ए कर दें। अब ये या तो जीरो हो या मल्टीपल ऑफ इलेवन हो, तो आपने कहा sir two minus A equals to zero बनाना ठीक रहेगा। तो यहाँ पर ए की वैल्यू हमारे पास में कितनी आ जाती है? टू आ जाती है। क्लियर? आगे चलिए, आपसे बोल रहा है कि भाई five six B two six और किससे डिविजिबल है? नाइन से। यहां से हमने देखा कि भाई कोई कैंसिल आउट हो रहा है तो कैंसिल आउट कर दो। तो आपने कहा सर बारह पाँच सत्रह और दो कितना हो गया उन्नीस और प्लस का बी, फिर नाइन से डिविजिबल हो तो बी की वैल्यू आठ होनी चाहिए। नाइन से डिविजिबल होने के लिए बी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? आठ होनी चाहिए। ठीक है, बी की वैल्यू आठ होनी चाहिए। तो इसका मतलब ए की वैल्यू तो हमारे पास में दो है और बी की वैल्यू कितनी है हमारे पास में आठ है। ए प्लस बी का मान कितना आ जाएगा? आपने कहा सर दस आ जाएगा। ये क्वेश्चन हमारे लिए पूछा गया था। ठीक है, चलिए आ जाइए इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है? कह तो वैसे कुछ नहीं रहा है, आपसे बोल रहा है कि P प्लस Q कितना है, P प्लस Q कितना है फाइव और PQ कितना है आपने कहा सर एटीन। तो आपसे पूछा P क्यूब और प्लस क्या पूछा है Q क्यूब। अब P क्यूब प्लस का Q क्यूब फाइंड आउट करने के लिए आपको पता होना चाहिए P प्लस Q और फिर P प्लस Q का होल स्क्वायर और माइनस का थ्री पी क्यू होना चाहिए। तो आपने कहा सर P प्लस Q कितना है, आपने कहा sir five, P plus Q का होल स्क्वायर पांच का स्क्वायर माइनस तीन और इसको मल्टीप्लाई किससे कर दो एटीन से। ये हो गया फाइव और ये हो गया ट्वेंटी फाइव माइनस कितना हो गया फिफ्टी फोर। तो five multiply by minus twenty nine, तो माइनस का ये कितना हो गया पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस, यानी ए सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर है मेरे भाई? सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। ओके, समझ में आ गई बात? चलिए।
देखिए इस क्वेश्चन को कह रहा है कि 60% ऑफ यानी 870 का 60% यानी थ्री बाई फाइव निकालना है, या आप इसको क्या निकाल सकते थे, 60% है ना, तो सिक्स बाई टेन कर सकते थे, माइनस रूट एक सौ, चौदह सौ चौवालीस और प्लस का कितना अट्ठारह को उन्नीस से मल्टीप्लाई करना है। जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दो और आपने देखा बयालीस से चार आ गया, अड़तालीस से चार कितना हो गया बावन, माइनस इसका रूट करोगे तो ये कितना आ गया थर्टी एट आ गया, प्लस इसको मल्टीप्लाई करोगे तो अट्ठारह को अट्ठारह से मल्टीप्लाई करो तीन सौ चौबीस, और तीन सौ चौबीस में एक बार अट्ठारह और जोड़ दो, ठीक है, तो तीन सौ चौबीस में अट्ठारह जोड़ोगे तो बयालीस, तीन सौ बयालीस। इसमें से जब आपने ये अड़तीस निकाल दो तो आपके पास में कितना बचा भी चार बचा, ठीक है, उस चार को यहाँ जोड़ दो छब्बीस हो गया, तीन सौ को और जोड़ दो तो आठ सौ छब्बीस हो गया। लास्ट में फाइनल आंसर आठ सौ छब्बीस यानी ए ऑप्शन आंसर आ जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गई बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपसे कह रहा है if seventy percent of x minus y यानी एक्स माइनस वाई का सेवेंटी परसेंट अगर हमें निकालना है तो सेवन बाई टेन हो जाएगा equals to x plus y का आपको थर्टी परसेंट निकालना है तो थ्री बाई टेन हो जाएगा। टेन से टेन को आप फ्री कर दो तो seven x minus seven y is equals to three x plus का कितना है थ्री वाई। इसको इधर ले आओ तो चार एक्स और इधर कितना हो जाएगा टेन वाई, तो एक्स अपॉन वाई कितना आ जाएगा, आपने कहा सर ये बन जाएगा टेन अपॉन फोर। आपसे बोल रहा है कि एक्स का कितना प्रतिशत वाई है, what percent of x is y, तो जो वाई है वो एक्स का कितना परसेंट है ये आपसे पूछना चाह रहा है। इसका मतलब वाई एक्स का कितना परसेंट है, जिससे कंपैरिजन हो रहा है उसको नीचे ले आओ। ऐसी बातें मैंने बेसिक क्लासेस में बताई थी, चाहे आप यूट्यूब पर देख सकते हो maths by ramniwas sir या परसेंटेज बाय रामनिवास सर डाल के, अदरवाइज आप कोर्स परचेज करके वहां पर कोर्स में भी देख सकते हो। तो फोर्टी परसेंट आपका आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन। यानी आपको मेंटल कैलकुलेशन कैसी करनी है, कैसे चीजों को समझना है, वो सारी बातें मैंने आपको बताई है। If the radius of a circle is increased by ten percent then its area would increase by, किसी वृत्त की त्रिज्या को दस प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी। एरिया हमेशा पाई आर स्क्वायर होता है। यह भी मैंने आपको बताया कि अगर परसेंटेज रेशियो में बातें हों तो कांस्टेंट को हटा देते हैं, तो area directly proportional to R into R. Ten percent आप बढ़ा रहे हो तो दो दोनों चीजें मल्टीप्लाइंग, जो दोनों आपस में मल्टीप्लाई दोनों बढ़ रही है तो एरिया बढ़ेगा। दस से कितना हो गया ग्यारह, और फिर दस से कितना हो गया ग्यारह, क्योंकि दस परसेंट की जो वैल्यू होती है इसका मतलब कितना होता है वन बाई टेन होता है। दस से एक बढ़ रहा है, टोटल एक सौ इक्कीस हो रहा है, नीचे कितना है सौ। सौ से कोई चीज ज्यादा होती है तो हम इसको परसेंटेज इंक्रीमेंट बोल देते हैं। सौ पर जितना ज्यादा, एक्चुअली में क्या सौ से सौ के रेस्पेक्ट में चीजें देखना ही तो परसेंटेज कहलाता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। इस क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन तो चीख चीख के आपसे कह रहा है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना है हंड्रेड, तो ए बी इक्वल्स टू कितना है twenty five, then find the value of a minus b.
क्लियर है? तो ए माइनस बी इसका मतलब क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर हमेशा फोर ए बी होता है। क्लियर? तो यहाँ से ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना, hundred minus A minus B का होल स्क्वायर मुझे नहीं पता, लेकिन फोर ए बी कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव। ठीक है, समझ में आ गई बात? ओके, चलिए फोर ए बी, तो अब क्या करें भाई, इसको इधर ले जाओ, इसको इधर ले जाओ, तो A minus B equals to कितना आ गया भाई, जीरो आ गया। कितना आ गया भाई, जीरो। क्लियर है, समझ में आ गई बात? चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो इसमें लगा लेना भाई, कितना था इसमें, क्वेश्चन कहाँ गया, इसमें क्या था, जीरो, जीरो लगा लेना। चलिए इस क्वेश्चन में आपसे क्या बोला था, following line graph shows the production of wheat in five different stage. ठीक है, in the year 2020, uh, 2020 what is the average production of wheat in these five state in the year 2020। निम्नलिखित रेखा आलेख में वर्ष 2020 में पांच अलग अलग राज्यों में गेहूं के उत्पादन को दिखाया गया है। ठीक है, और कह रहा है कि वर्ष 2020 में इन पांच राज्यों में गेहूं का औसत उत्पादन कितना है, एवरेज कितना है। तो एवरेज हमने ये देखा कि एक में तो 60 हो रहा है, एक में अगर एवरेज अगर हम निकालें तो भाई 60 है, प्लस का कितना है 80 है, प्लस का 62 है, प्लस का 48 है और प्लस का 50 है। टोटल स्टेट कितने पाँच है। क्लियर? यहां से हमने देखा कि 140 हो रहा है, 140 सौ 240 हो रहा है, 240 और 60 कितना हो रहा है, 300 हो रहा है। तो 5 से अगर डिवाइड करूं तो 60 आ रहा है। कितना आ रहा है अभी, 60। ए ऑप्शन मेरा करेक्ट आंसर बन जाएगा। कौन सा बन जाएगा, ए ऑप्शन मेरा करेक्ट आंसर बन जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या कह रहे हैं आपसे, बोल रहा है कि if x equals to minus two and y equals to one then what is the value of this expression. कुछ नहीं दे रखा, 4 और नीचे x की वैल्यू रखनी है माइनस का 2 और प्लस y की वैल्यू 1 रखी। आगे कितना 16 और इसका स्क्वायर कर दोगे माइनस दो का तो कितना आ गया आपने कहा सर 4, प्लस y की वैल्यू 1, माइनस चार और 1 से मल्टीप्लाई करो और नीचे कितना माइनस का 2। यहाँ वैल्यू देखो तो माइनस दो तो माइनस का आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाई ये कितना आ गया 4 और प्लस का 1 और माइनस, आप इसको ऊपर कर दो, ये कितना आ गया 2 और ये प्लस का 2 बन जाएगा। तो कुल मिला के वैल्यू हमारे पास में 7 बन गई, तो माइनस का 7 आपका आंसर है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है in a right angle triangle if the longest side is 26 centimeter and one of the other side is 24 centimeter, find the length of the third side. किसी समकोण त्रिभुज में सबसे लंबी भुजा, समकोण त्रिभुज की बात हो रही है।
सबसे लंबी भुजा की बात हो रही है 26 है, अन्य भुजाओं में से एक 24 है तो दूसरी कितनी हो जाती है, 10 सेंटीमीटर हो जाती है, तो तीसरी भुजा 10 सेंटीमीटर, ट्रिपलेट आपका बन रहा है। अदरवाइज आप राइट एंगल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी पाइथागोरस प्रमेय लगा के इसको सोल्व कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, Angle subtended by a chord PQ on the circumference is 90 degree. If radius of the circle is 15 centimeter, then what is the length of PQ? एक जीवा PQ द्वारा परिधि पर अंतरित कोण 90 डिग्री है। यदि इस वृत्त की त्रिज्या 15 सेंटीमीटर है तो PQ की लंबाई कितनी है? ठीक है, अब एक बात बताओ, परिधि पर, तो परिधि पर हमेशा ध्यान में रखना, सरकमफ्रेंस पे हमेशा डायमीटर ही एंगल अपना 90 डिग्री बनाती है, हमेशा डायमीटर ही तो एंगल बनाती है 90 डिग्री। इसका मतलब यह है कि इस वृत्त की त्रिज्या 15 सेंटीमीटर है तो ये भी 15 सेंटीमीटर, तो इसका मतलब ये हो गया PQ की लंबाई ये P है और ये Q है, तो 30 सेंटीमीटर हो जाएगी। डी ऑप्शन मेरा करेक्ट आंसर बन जाएगा। ओके, समझ में आ गई बात। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 देख लो। इसमें कह रहा है cell phone was bought for 18,400 after getting a discount of 8% on its mark price. What is the mark price of the cell phone? एक सेल फोन को उसके अंकित मूल्य पर 8% की छूट मिलने के बाद 18,400 रुपए में खरीदा गया, तो सेल फोन का अंकित मूल्य क्या होगा? सिंपल सी बात है कि मार्क प्राइस अगर आपको निकालनी है तो 18,400 रुपए में उसको बेचा गया था। ठीक है, दुकानदार ने तो बेचा है, 8% की उसने छूट दी है, इसका मतलब 100 और नीचे कितना आ गया 92। यहां से इसको कैंसिल आउट करो तो मेरे भाई ये कितना आ गया 20,000 का है। ठीक है, 20,000 का फोन हो जाएगा, 20,000। क्लियर है? इसका मतलब डी ऑप्शन मेरा करेक्ट आंसर बन जाता है। कौन सा आंसर भाई? D option. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहा है कि the pie chart below shows the total number of car sold by a company during 5 months. Total number of car sold in these 5 months is 5400. Total number of car sold in January, February is how many more than the number of car sold in May. दिए गए पाई चार्ट किसी कंपनी द्वारा 5 महीनों के दौरान बेची गई कारों की कुल संख्या को दर्शाता है। इन 5 महीनों में बेची गई कारों की संख्या इतनी है, तो जनवरी और अप्रैल में बेची गई कारों की कुल संख्या मई में बेची गई कारों की कुल संख्या से कितनी अधिक है? कह रहा है कि जनवरी और अप्रैल में बेची गई कारों की संख्या, जनवरी और अप्रैल में बेची गई कारों की संख्या मई में बेची गई कारों की संख्या से कितने कितने कितनी अधिक है। ठीक है, एक बात बताओ कि जनवरी और अप्रैल में आपने बेचा कितना है? तो जनवरी और अप्रैल, तो जनवरी और अप्रैल में आपने बेचा है और मई में आपने कितना बेचा है? तो मई में तो 12% ही बेचा है, और जनवरी और इसमें कितना बेचा है आपने? कहा सर 28% ये बेचा है, प्लस का कितना 24% ये बेचा है, तो कुल मिला के हमने सर इसमें 52% बेचा है। वेरी गुड, आप तो बहुत तगड़े सेल्समैन निकले। तो यहाँ से हमने देखा डिफरेंस कितना है, तो डिफरेंस पता चलता है कि डिफरेंस हमारे पास में आ रहा है फोर्टी परसेंट का। फोर्टी परसेंट किसका, चौवन सौ का। अब ये निकालना है हमें, तो हम क्या करेंगे भाई, डायरेक्ट हम यहाँ पर वैल्यू रखेंगे और वैल्यू पुट करेंगे। तो हमने कहा सर चौवन सौ का हम फोर्टी परसेंट आपको बता देंगे, ठीक है। तो चौवन सौ का फोर्टी परसेंट हम डायरेक्टली यहाँ से आपको बताने वाले हैं। जीरो सोलह एक आ जाएगा और बीस और एक कितना हो गया इक्कीस, सर इक्कीस सौ साठ अंतर आ जाएगा। इतनी ज्यादा बेच दी हमने, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर बन जाता है। क्लियर है, समझ में आ गई बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आपसे कह रहा है कि a sum of four thousand becomes 4960 in 4 year at the simple interest. If the rate of interest becomes 1.5 times of the itself, then how much this sum will become after 4 year? कह रहा है कि साधारण ब्याज पर चार साल में चार हजार रुपए की राशि धनराशि चार हजार नौ सौ साठ रुपए हो जाती है। यदि ब्याज दर स्वयं का एक पॉइंट पांच गुना हो जाए, मतलब डेढ़ डेढ़ गुनी हो जाए, जैसे दस परसेंट है तो पंद्रह परसेंट हो जाए, बीस परसेंट है तो तीस परसेंट हो जाए, तो चार वर्ष बाद धनराशि कितनी होगी। तो पहले चार साल में कितनी हो रही थी, आपने कहा सर चार हजार रुपये कितने हो रहे थे, चार हजार नौ सौ साठ रुपये हो रहे थे। इसका मतलब नौ सौ साठ रुपये बढ़ रहा था। तो जब रेट इसकी आधी और बढ़ रही है, तो अगर मान लो पहले टेन आर परसेंट था, ऐसे मान लेते हैं भाई आर परसेंट था, अब वन, अब वन पॉइंट फाइव टाइम्स हो जाएगा आर परसेंट, तो इसका मतलब इसका आधा और बढ़ जाएगा, कितना, चार सौ अस्सी रुपये और बढ़ जाएंगे। तो इसके अंदर चार सौ अस्सी रुपये और जोड़ दो सिंपली। तो आपने कहा सर जीरो, ये कितना फोर और ये कितना हो गया चौदह और ये पाँच, चौवन सौ चालीस रुपये हो जाएंगे। ए ऑप्शन आंसर आ जाएगा। सिंपल सिंपल इंटरेस्ट है यार, सिंपल सोचो, इतना क्यों कॉम्प्लिकेटेड सोचते हो। अगर उतनी रेट होती तो इतने रुपए और बढ़ जाए, इससे डबल होती तो सोचो ब्याज डबल आता, रेट डेढ़ गुनी है तो इसका आधा और जुड़ जाएगा, बस बात खत्म। या फिर इससे आप क्या निकालो, आपको सर नौ सौ साठ, सेकंड मेथड क्या है, परसेंटेज रेट निकालोगे, आपको सर नौ सौ साठ इंटू कितना है सौ, नीचे कितना आ जाएगा चार हजार रुपये, और इधर कितना आ जाएगा, कितने साल की बात है, चार साल की बात है। यहां से हम इसको कैंसिल आउट कर देंगे तो ये कितना हो गया सोलह, तो छह परसेंट रेट आ गई। इस छह परसेंट का फिर हम डेढ़ गुना करेंगे, वन पॉइंट फाइव टाइम से मल्टीप्लाई करेंगे, ये नौ परसेंट बन जाएगी। अब हम ऐसा ही निकालेंगे इसका, तब हम कहेंगे सर चार हजार रुपये और इसका नौ परसेंट के हिसाब से चार साल से हम कितना करने वाले हैं, तो आपने कहा सर सोलह नौ कितना हो गया एक सौ चौवालीस यानी चौदह सौ चालीस हो गया। अमाउंट कितना हो जाएगा, आपने कहा सर चार हजार प्लस कितना होगा चौदह सौ चालीस। देखो कितने पापड़ बेलने पड़ेंगे आपको, इसे सब सिंपल सी बात है, छोटे छोटे पापड़ों से काम चला लो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपसे बोल रहा है कि A alone can complete a work in 20 days with full efficiency. If the efficiency of A decreases by 20% then A alone can do the same work in how many days. ठीक है।
ए अकेले पूरी दक्ष-, दक्षता के साथ किसी कार्य को 20 दिनों में पूरा कर सकता है। तो ए अकेला किसी काम को उसकी जो एफिशिएंसी है उसकी हम बात करें तो कितनी हो जाती है, अब 20% कम हो जाती है। तो 20% कम का मतलब है वन अपॉन फाइव। तो अब 5 है तो पहले कितनी थी, 4। टाइम कितना ले रहा है, अभी ले रहा है 20 डेज, ठीक है। अब कितना ले रहा है, एक्स डेज, हमें नहीं पता। तो इसके लिए हमने देखा कि आपसे बोला क्या गया है, ठीक है, 20 दिनों में पूरा कर सकता है। तो काम क्या है, आपने कहा सर काम यह है कि 20 दिनों में 5 के हिसाब से काम करता है तो 100 चीज बनानी है। तो अब टाइम कितना होगा, आपने कहा सर 100 चीज को वो 4 के हिसाब से बनाए तो 25 दिन ले लेगा, बस बात खत्म। तो यही तो निकालना था, तो सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? एफिशिएंसी कम होगी तो दिन वो क्या लेगा, ज्यादा लेगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखिए, आपसे कह रहा है what is the time taken by Mohan to cover a one round of a circular park of diameter 420 metre if he walk at a speed of 9 kph। 420 metre व्यास वाले एक वृत्ताकार पार्क का एक चक्कर लगाने में मोहन को कितना समय लगेगा यदि वह 9 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है। तो मोहन देखिए टाइम निकालना है मोहन का, डिस्टेंस कितना है 420, स्पीड कितनी है 9 kph, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करता हूं। क्लियर है? तो यहां से हमने क्या 9 से ये कितना हो गया, 2 हो गया। आपको पता है ये हो जाएगा 840, 840, नीचे कितना आ गया भी 5 आ गया। क्लियर है? यहां से हमने देखा और इसको हम 60 से भी कर सकते हैं, तो टोटल आप इसको ये आ गया सेकंड्स में, इसको मिनट में कन्वर्ट करना है तो 840 और नीचे कितना आ जाएगा 5, मल्टीप्लाई बाय 60 कर दो, 0 से 0 कैंसिल आउट हो गया, 8 6 से कैंसिल आउट करूं तो एक बार चला जाएगा, फिर 4 बार चला जाएगा, 14 है तो इसको, इसको मैं कैंसिल आउट करूं तो 5 से इसमें चला गया 2 बार, 2.8 मिनट्स। ठीक है, कितना अभी 2.8 मिनट्स, कितना आ रहा है अभी 2.8, एक बार चला गया और फिर 4 बार चला गया। कहाँ दिक्कत हो रही है भाई, दोबारा देख लेना, 2 ऊपर चला गया, 840 हो गया, नीचे कितना आपका 5, ये सेकंड में आंसर आ गया। इसको हमने मिनट में कन्वर्ट कर लिया। ठीक है, अच्छा मीटर व्यास वाले, ओके इतना मीटर व्यास है तो भाई एक्चुअल में यहाँ पर क्या होगा, फिर गड़बड़ कर दी हमने। तो एक्चुअल में डिस्टेंस हमें निकालनी थी, तो डिस्टेंस के लिए आपको पता है मीटर व्यास वाले एक वर्ताकार पार्क का चक्कर लगाने में, तुम चक्कर लगा रहे हो तो आपकी डायमीटर जो है वो कितना, रेडियस कितनी हो जाएगी 420 और अपॉन कितना आ जाएगा, आपने कहा सर 420 अपॉन कितना, कितना था आपका 2, तो ये कितना था 210 मीटर था। ठीक है, एक्चुअल में एक चक्कर में जो तय दूरी होता है one cycle, one cycle equals to 2 pi टू पाई आर, ठीक है। यहाँ से कैंसिल आउट करो, कितना आ गया, थर्टी आ गया। तो ये कितना हो गया भाई आपका, आपने कहा सर ये वैल्यू कितनी है, चवालीस चवालीस चवालीस, तो ये कितना हो गया टोटल, चौवालीस क्या छियासठ है, तो बारह यानी कितना हो गया तेरह सौ बीस। अब तेरह सौ बीस था, तो यहाँ हमें क्या निकालना है भाई, टाइम निकालना। अब टाइम निकालना, ये डिस्टेंस है एक्चुअल में थर्टीन ट्वेंटी, हमने क्या डायरेक्ट हमने डिस्टेंस समझ के रख दिया था, तो ये नहीं करना था। ओके, तो आपको यहाँ क्या करना है, अब टाइम निकालना है, तो स्पीड कितनी नाइन और ये कितना है फाइव बाई एटीन, और इसको सेकंड में आ जाएगा तो सिक्सटी से और डिवाइड कर दो तो ये मिनट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। जीरो से जीरो आपका कैंसिल आउट हो गया, और छः और दो कितना हो गया बारह, फिर अगेन कितना आ गया दो आ गया, इससे कैंसिल आउट होकर दो हो गया, ऊपर आ गया चौवालीस और नीचे कितना आ जाएगा पाँच आ जाएगा, तो एट पॉइंट एट आ जाएगा मिनट्स, ठीक है। इसका मतलब ए ऑप्शन आंसर आ जाएगा। तो थोड़ा सा समझना क्वेश्चन को पढ़ना, आपने जल्दबाजी में क्वेश्चन को ऐसे कर दिया। चलिए नेक्स्ट पर आ जाइए। इसमें आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि the area of square is eleven fifty six centimeter square. What is the respective uh, ratio between the length and the width of a rectangle whose length is twice is the side of the square and the whose width is fourteen centimeter less than the side of the square? एक वर्ग का क्षेत्रफल कितना है, ग्यारह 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 छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एक आयत की लंबाई और चौड़ाई के बीच क्रमशः का अनुपात क्या है यदि लंबाई वर्ग की भुजा से दो गुनी है और चौड़ाई वर्ग की भुजा से चौदह सेंटीमीटर कम है, तो वर्ग की भुजा कितनी हो जाएगी, A square equals to eleven fifty six है, तो ए की वैल्यू कितनी होगी रूट इलेवन फिफ्टी सिक्स, तो ये कितना हो जाएगा, ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आपने कहा सर थर्टी फोर सेंटीमीटर। अब आपसे क्या बोला है कि एक आयत है जिसका क्षेत्रफल क्या होगा, लंबाई और चौड़ाई की बात हो रही है, तो आपको साफ साफ पता है कि कह रहा है कि लंबाई वर्ग की भुजा से दोगुनी है तो अड़सठ सेंटीमीटर, और चौड़ाई है वो चौदह सेंटीमीटर कम है, चौदह सेंटीमीटर कम है तो इसका मतलब ये ट्वेंटी है। तो आपसे बोल रहा है कि इनका रेशियो क्या होगा, ठीक है, इनका रेशियो क्या होगा, तो इसका मतलब एक सिक्सटी एट है और एक आपका कितना है ट्वेंटी है, तो यहाँ से सत्रह से करूँ तो ये होगा सत्रह से चार बार और ये पाँच से कितना हो जाएगा चार, सेवनटीन रेशियो कितना है फाइव, यानी सी ऑप्शन मेरा आंसर आ जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गई बात? तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर बन जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कह रहा है a man cover a certain distance in two hours and ten minutes if he walk at a rate of twelve kilometre per hour, if he covers the same distance on cycle at the rate of thirty kilometre per hour, then find the time taken by him. एक आदमी दो घंटे दस मिनट में एक निश्चित दूरी तय कर सकता है यदि वह बारह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यात्रा करे। यदि वह समान दूरी साइकिल से तेरह किलोमीटर प्रति घंटे से गति कर तय करता है तो उसके द्वारा लिया गया समय क्या होगा। तो distance equals to speed into time होता है। क्लियर? तो पहले मैं ये देखता हूं कि टाइम उसने लिया था एक सौ तीस मिनट का।
130 मिनट का। या मैं ऐसे ले लूँ दो घंटे और उसने 10 मिनट, दो घंटे 10 मिनट इसने यहाँ लिए थे, तो इसका हम दो घंटे दस मिनट का हम two and one by six हो जाएगा, थर्टीन बाई सिक्स आ रहा हो जाएगा। तो मैं कहूँ तेरह बटे छः घंटे और उसने बारह के हिसाब से लिए, तो भाई कितना टाइम लेगा वो, जब उसकी उसकी स्पीड क्या होगी, थर्टीन होगी। तो यहाँ से हमने देखा तेरह से तेरह कैंसिल आउट हो, हो जाएगा, ये कितना आ गया टू, तो टी इक्वल्स टू कितना आ गया टू आर. इसका मतलब one twenty minute, one twenty minutes हो जाएगी। क्लियर है? तो इसका मतलब भाई 120 मिनट सी ऑप्शन मेरा करेक्ट आंसर है। समझ में आ गई बात? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सिंपल क्वेश्चन है, डायरेक्ट वैल्यू रखनी है। सिक्स आठ का मान क्या होता है? सिक्स आठ सबसे पहले हम बात करते हैं कोस साठ की। कोस साठ का मान वही होता है जो साइन तीस का होता है, तो एक बटे दो, तो एक बटे दो उसका उल्टा कितना होता है, दो होता है। टेन पैंतालीस का मान एक होता है, साइन स्क्वायर तो ये वन हो जाएगा, कैंसिल आउट होकर वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। डी ऑप्शन मेरा आंसर है। ठीक है, तो सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। चलिए इस क्वेश्चन की बात करते हैं कि Amar buys an old washing machine for four thousand five hundred and spend five hundred on its repair. Aman पैंतालीस सौ रुपए में एक वॉशिंग मशीन खरीदता है और पांच सौ रुपये उस पर रिपेयर पे खर्च करता है। If he sells the washing machine for four thousand five hundred then what is his loss percentage. कह रहा है कि अमर पैंतालीस रुपए में एक पैंतालीस सौ रुपए में एक पुरानी वॉशिंग मशीन खरीदता है और उसकी मरम्मत पर पांच सौ रुपए खर्च करता है। एक्चुअली में उसका जो सीपी है ना, मरम्मत सहित ही बनेगा, जितना उस पर खर्च कर रहा है। अगर उस पर कलर कलर कुछ करवाता, टैक्सी भाड़ा कुछ लगाता, तो वो भी इसमें काउंट होता। तो पांच हजार रुपए है। एसपी इसका कितना बन रहा है, उसने पैंतालीस सौ रुपए में इसको बेच दिया। इसका मतलब ये है पांच हजार की चीज को पैंतालीस में बेचा तो पांच सौ रुपए का नुकसान कर लिया। तो परसेंटेज लॉस कितना है आपसे पूछा है कि पांच सौ रुपए मरम्मत पर खर्च करता है, यदि वॉशिंग मशीन को पैंतालीस रुपए में बेचता है तो हानि प्रतिशत क्या है। पांच सौ नीचे कितना आ गया पांच हजार और इधर कितना आ गया सौ। अच्छी तरीके से आपको पता है कि दस परसेंट का उसको नुकसान हो रहा है, फिर भी अमन बेच रहा है बेचारा, क्या करे, मजबूरी होगी। ठीक है, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर बन जाता है। देख लीजिए क्वेश्चन को फटाफट, एकदम इजी और आसान क्वेश्चन है। ठीक है, परसेंटेज लॉस यहां पर उसको हो रहा था। क्लियर है कि परसेंटेज क्या था, लॉस था आपको। क्लियर। तो मेरे भाई इस पार्ट में टोटल 25 क्वेश्चन थे और हमने बढ़िया तरीके से उनको कंप्लीट किया। कई क्वेश्चन तो बहुत ईजी थे, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, तो इनको आप एज ए प्रैक्टिस इसको साथ में कोशिश कीजिए करने की, और इसमें नई चीजें जो आपको कैसे क्वेश्चन एग्जाम में सोल्व करना है उन नई चीजों को सीखने की कोशिश करें। ऑप्शन से क्वेश्चन कैसे करना है ताकि आप इजीली क्वेश्चन तक पहुंच पाओ। लेकिन उसके लिए बेसिक अच्छा होना चाहिए, कंसेप्ट आपके अच्छे होने चाहिए। उसके लिए आपको रेगुलर पहले से सारी चीजें बेसिक बढ़िया तरीके से आपको आना चाहिए और चीजें रेगुलर आपको सीखना चाहिए, प्रोग्रेसिव नेचर रखना चाहिए, ताकि आपको जब तक सिलेक्शन ना हो तब तक आप उसी तरीके से वर्क करते रहो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much, wish you all the best.